हेलो दोस्तो आपका स्वागत है हमारे यूटीब चैनल इन्फरमेटी निब्बा में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हींग के नुकसान दोस्तो हींग खाने के फायदों के बारे में तो आप अक्सर सुना होगा लेकिन क्या आपने हींग से होने वाले नुकसान के बारे में सुना है हींग खाने से आपके होटों में सूजन, पेट में गैस्वा, अतिसार, सीर दर्द, चक्कर जैसे समस्चाय सामने आ सकती है दोस्तो आप अक्सर अपने खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए हींग का इस्तमाल करते हैं इसके अलावा हींग कई परिस्टानियों में घरेलू इलाज बनकर भी आपको फायदे पहुँचाती है ये तो बात हुई आपके स्वास पर हींग के पढ़ने वाले सकारात्मत प्रभाव के बारे में लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हींग के कुछ नुकसान भी होते हैं तो आईए जानते हैं कुछ ऐसे स्वास संबंदी नुक्सानों के बारे में जो हिंग के इस्तमाल से होते हैं दोस्तो पहला होटों में सूजन हिंग का सेवन करने के बाद कुछ लोगों के होटों में असामान में सूजन आग सकती है होट पहले से बड़े या फूले हुए लगने लगते हैं होटों में जनजनाट भी महसूस हो सकती है हिंग का ये साइड इफेक्ट कुछ देर के लिए होता है और कुछ घंटों में अपने आप समानने हो जाता है लेकिन ऐसी स्थिति बनी रहे और सुजन चेहरे या गले तो प्रभाइत व्यक्ति को तूरन डॉक्टर के पास जाना चाहिए दोस्तों पेट में अतिसार दोस्तों हिंग को घरेलू या हरवल उप्चार के रूप में इस्तमाल करने पर इससे पेट संबंदी समस्या हो सकती है हिंग के सेवन से कुछ रोग्यों को पेट में गैस वा अत ऐसा t學e की समस्या सबी सामने आती है इस समस्या से बचने के लिए एक आसान तरीका है रिंग को हरवल उप्छार के तहरत खाने से पहले हलका फुल का इसनेक खा लीजिए दोस्तों इसकेन रैसित कुछ लोगों को हिंग के साइडिभ्यों के रूप में इसकेन रैसिच या त्वच्चा पर चक्तों की समस्य को जाती है. इसकिन रेशिज होने पर प्रभाई घ्टि की त्वच्च्चा लाल हो सकती है और उसमें खुजली की समस्य हो सकती है. यदि ये समस्या थोड़ी देर के लिए रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर थ्वचा पर सूजा ना जाए तो दिक्कत बढ़ जाता है तो डॉक्टर से तूरन संपर करे दोस्तो प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फिडिंग में अगर आप प्रेगनेंट है तो हींग का सेवन बहुत असुरक्षित है हींग की तासिर गर्म होती है इसलिए प्रेगनेंसी में हींग खाने से मिस कैरेज होने का खत्रा रहता है अगर आप नवजात को अपना दूट पिलाती है तो भी आपके लिए हींग अच्छी नहीं है आपके दूट के जरीए हींग का असर बच्चे तक पहुंच सकता है और बच्चों के लिए हींग नुक्सान डायक होती है क्योंकि इससे कुछ निश्चित खून समबंदिस समस्या हो सकती है दोस्तो लकवा अगर आपको कभी लकवा मार चुका है या फिर एठन से जूड़ी गंभीर समस्या रह चुकी है तो हींग के सेवन से बचे इससे आपको दौरा पढ़ने पर डर होता है इसके अलावा किसी भी तरह की सेंट्रल नर्वस सिस्टम से समबंदिस समस्या में भी हींग खाना खतरनाक हो सकता है दोस्तो सीर दर्द या चक्कराना हींग की ज़्यादा मात्रा का सेवन करने से वैक्ति को सर में दर्द हो सकता है और चक्कर भी आ सकते हैं हिंग के नकारात्मक प्रभाव में से होंस में रहने में धिक्कत ध्यान न लगा पाना जैसी समस्याय हो सकती है वैसे ये प्रभाव थोड़ी देर तक बने रहते हैं और कुछ देर देख भाल करने से ठीक हो जाते हैं हाई ब्लड प्रेसर दोस्तो हाई या लो ब्लड प्रेसर यानि हाईपर टेंशन या हाईपो टेंशन की इस्तितियां हैं जिनका संबंद हिंग के सेवन से है हिंग के सेवन करने से ब्लड प्रेसर नियंतन पर नकारात्मक असर पड़ सकता है अगर आपको blood pressure की दिक्कत है तो हींग के सेवन से परहिज करे या फिर बहुत कम मात्रा में सेवन करे तो दोस्तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही कल मैं फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप वीडियो को लाइक करें कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद